Example No.17 की तरफ चलते हैं Example No.17 work energy theorem को पर बेज एक और numerical आप से के अगर आइस के अंदर देखो आप से कह रहा है In a ballistics demonstration a police officer fires a bullet of mass 50 gram with a speed of 200 meter per second on soft plywood of thickness 2 cm the bullet emerges with only 10% of its initial kinetic energy दियान दे आप से कह रहा है What is the emergent speed of the bullet bullet की emergent speed ही कितनी होगी एक बात बताओ हम से कह रहा है एक police officer उन्हें bullet को fire किया है और सामने plywood लगी हुई है उस plywood के अंदर से bullet ने pass करना शुरू किया 90% जो है उस plywood ने energy को absorb कर लिया इसकी सिर्फ 10% kinetic energy से निकली है तो शुरुवाती kinetic energy का सिर्फ 10% लेके निकली है 90% तो खतम हो गए इसकी तो हम सब पूछ रहा है कि final speed क्या होगी तो आप ही देख रह confident final kinetic energy कितनी होगी initial का तो initial का final kinetic energy 10% है initial kinetic energy का final kinetic energy 10% है से निकाल देंगे हम लिखेंगे solution हम क्या कहेंगे हम कहेंगे according to work energy theorem work energy theorem से यह फिर आप work energy theorem भी नलगाऊ तो इसमें कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि यहां पर सीधा सीधा दिखाए दे रहा है कि जो emergent energy है वो सिर्फ 10% है इसका मतलब आपके पास initial kinetic energy कुछ होगी बिल्कुल उसका 10% जो है वो emergent है तो आप सब पुछाए वेलो सेटी बता दो तो आप इसको हटा दो इसको छोड़ो डालेक्ट लिखो आप लिखोगे न इमर्जेंट कि इमर्जेंट काइनेटिक एनरजी ओफ बुलेट यह कितना होगी यह कितना होगा 10% होगा ओफ इस इनिशल काइनेटिक एनरजी अब बताओ इनिशल काइनेटिक एनरजी कितनी थी 10% का मतलब होगा 10 upon 100 इनिशल काइनेटिक एनरजी कितनी थी यू दे रखा आपको 200 और रूट 10 ऐसी रहेगा 200 रूट 10 की वैल्यू कितनी होती है जलिसवा 3.18 याद होना चाहिए जब 200 को 3.18 के साथ डिवाइड करोगे तो आप मोटा मोटा हिसाब लगाओ 200 के 3 हिस्से करो 200 के जब 3 हिस्से करोगे तो यह 70 सक कम आएगा वो नीचे 0.18 भी है तो कहीना कहीं वैल्यू जो आएगी वो यह आएगी 63.2 63.2 मीटर पर सेकंड तो यह इमर्जेंट वैलोसिटी है 63.2 मीटर पर सेकंड याद रहें इस तरह से आपको कोशन को सॉल्व करना है तो कुछ टॉफ एप्रोच है आप लोगा अगर माइंड के लिए रहा है बिल्कुल कॉंसेंट्रेटेट हो आप चीजों को लेकर के तो आ देंक्यू